गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, एक और बढ़िया सी वीडियो में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद है आपने कल की वीडियो देखी है जो ओबेसिटी के बारे में थी, जिसमें हमने डिस्कस किया है कि ओबेसिटी यानी मोटापा के क्या-क्या कॉजेस हैं, क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हैं और ओबेसिटी के प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं। इस वीडियो के बाद में आएगी, वो जरूर देख लीजिए। जैसे आपने टाइटल और थंबनेल में देखा कि आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, वो है Personality Typing. आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Personality Typing क्या होता है, कैसे आप अपनी personality टाइप आसानी से ढूंढ सकते हो, Personality Typing से आप अपने Strengths और Weaknesses कैसे जान सकते हो, और आज हम ये भी जानेंगे कि मेरी Personality Typing क्या है और मेरी Personality Typing के फेमस पर्सनालिटीज कौन-कौन हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए। वैसे तो दुनिया में पैदा होने वाला हर इंसान जो है उसकी एक अपनी आइडेंटिटी होती है, इंडिविजुअलिटी होती है, लेकिन कुछ पर्सनालिटी ट्रेट्स और बिहेवियरल पैटर्न्स जो हैं वो कॉमन होते हैं और इन पर्सनालिटी ट्रेट्स और बिहेवियरल पैटर्न्स को स्टडी करके काफी सारे Personality Typing सिस्टम्स क्रिएट किए गए हैं। उनमें से Myers and Briggs Personality Typing को सबसे ज्यादा एक्यूरेट और डिटेल्ड माना गया है। ये Personality Typing दुनिया के करोड़ों लोगों के रिसर्च डेटा के ऊपर बेस्ड है और सिर्फ इंडिया में ही 20 लाख से ज्यादा लोगों ने अपनी Personality Typing इसमें पता की है। इस पर्सनालिटी टाइप पे मेजर 16 टाइप्स ऑफ पर्सनालिटीज हैं और इन 16 personality types में और दो personality types होते हैं, यानी कि टोटल 32 टाइप्स ऑफ पर्सनालिटीज होते हैं। हर पर्सनालिटी टाइप को अलग नाम दिए गए हैं और हर पर्सनालिटी टाइप की अलग स्ट्रेंथ और Weaknesses होते हैं। सारे personality types और उनके features इस वीडियो में कवर कर पाना मुश्किल है। वैसे तो बहुत सारे साइट्स ये प्रोवाइड करती हैं, फ्रीली आप अपना पर्सनालिटी टाइप जो है वो पता कर सकते हो, आपकी स्ट्रेंथ और Weaknesses क्या है वो पता कर सकते हो। इससे आपको पता चलेगा कि आपको कहाँ पे फोकस करना है, कहाँ पे फोकस नहीं करना है, और जो भी आपके टेंडेंसीज हैं वो ऐसा क्यों है ये आपको पता चल जाएगा जब आपकी पर्सनालिटी ट्रेट और उसके जो features हैं वो जब आपको पता चलेंगे। तो आपको लॉगिन करना है 16personality.com में और आपको अपना पर्सनालिटी टाइप पता करना है। साइट आपको ऑटोमेटिकली गाइड करेगी, आपको बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं उनको ऑनेस्टली आंसर करना है और आपका रिजल्ट इमीडिएटली मिल जाएगा, जिससे कि आप अपनी कैपेबिलिटीज और Strengths और Weaknesses को एनालाइज कर सकते हो। आपकी पर्टिकुलर पर्सनालिटी टाइप के अलग-अलग सोशल मीडिया पे बहुत सारे फॉरम्स और बहुत सारे ग्रुप्स भी होते हैं, जिससे कि आप काफी सारा बेनिफिट डिराइव कर सकते हो। तो मेरी पर्सनालिटी टाइप है campaigner ENFPA type. इसमें जो भी अल्फाबेट्स हैं उनके अलग-अलग मीनिंग्स होते हैं जो आपकी पर्सनालिटी के कोर ट्रेट्स होते हैं।
ENFP A की फेमस पर्सनालिटीज की मैंने लिस्ट निकाली है। आपकी पर्सनालिटी टाइप के फेमस पर्सनालिटी की लिस्ट आपको मिल जाएगी ताकि आप समझ सकते हो कि आपकी पर्सनालिटी ट्रेट कैसी है और आपकी कैपेबिलिटीज कितनी है। तो ENFP A के फेमस पर्सनालिटीज हैं Anne Frank, the diary of a young girl आपने सुना होगा, बहुत ही फेमस राइटर हैं। Bob Dylan musician, US president Abraham Lincoln, Che Guevara, talk show host Ellen DeGeneres, Cuban president Fidel Castro, actor Jennifer Aniston, comedian Jerry Seinfeld, activist Julian Assange, actor Keanu Reeves, actor Sharon Stone, researcher Michio Kaku, dictator Muammar Gaddafi, rockstar Ozzy Osbourne, film director Quentin Tarantino, actor Robert Downey Junior, actor Robin Williams, artist Salvador Dali, actress Sandra Bullock, entrepreneur Walt Disney और एक्टर विल स्मिथ। अगर ENFP A वाले पर्सनालिटी टाइप के इंडियंस की बात करें तो कुछ फेमस इंडियंस हैं Rajneesh Osho, freedom fighter Chandrashekhar Azad, Baba Amte, Pandit Ravishankar और सिंगर शंकर महादेवन। तो उम्मीद है कि आपको पर्सनालिटी टाइपिंग और इसके फायदों के बारे में बेसिक आइडिया आ गई है। आपकी पर्सनालिटी टाइपिंग ढूंढने के लिए जो लिंक की जरूरत होगी वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। उम्मीद है आपको आज नया कुछ सीखने को मिला है। मिलते हैं ऐसी एक बढ़िया सी वीडियो में कल शाम पाँच बजे। तब तक के लिए अलविदा।